हेलो दोस्तों, सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel innovation wifi study को और साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि हमारे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे आपको सबसे पहले।
नमस्कार दोस्तों, welcome to innovation wifi study. Innovation wifi study में आपका स्वागत है। तो आज हम लेके आए हैं JET के लिए JET ki cut off और उसमें कॉलेज कैसे प्राप्त करें, इसकी संपूर्ण जानकारी इस कक्षा में हम आपको देंगे। तो ठीक है, तो अगर आपने हमारे innovation wifi study को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, अगर आपने हमारी innovation wifi study को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जिससे भी हम अगली वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। और इस कक्षा को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि जो भी आपके दोस्त हैं तो इस कक्षा का लाभ ले सकें। तो ठीक है, तो आज हम इसकी संपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे। तो सबसे पहले आता है JET, JET joint entrance test, जिसके अंतर्गत आपने जिसका एग्ज़ाम दिया है उसका रिजल्ट अभी अभी आया है। ठीक है, तो इसके अंतर्गत पहला क्वेश्चन यही उठता है कि उसके अंतर्गत कुल कितनी सीटें हैं। तो इसके अंतर्गत कुल सीटें हैं बयालीस सौ बहत्तर सीटें। बयालीस सौ बहत्तर सीटें किसके अंतर्गत आती है? JET के अंतर्गत आती है बयालीस सौ बहत्तर सीटें, जिसके अंतर्गत बयालीस सौ बहत्तर सीटों में से गवर्नमेंट सीटें कितनी हैं? बयालीस सौ बहत्तर सीटों में से तेरह सौ पिचासी ऐसी सीटें हैं जो कि गवर्नमेंट सीट के अलॉट हुई है या गवर्नमेंट कॉलेज या यूनिवर्सिटी के अंतर्गत आती है। ठीक है, बाकी बची प्राइवेट को, प्राइवेट, प्राइवेट सीटें कितनी हैं? प्राइवेट सीटें आती है अट्ठाईस सौ सतासी प्राइवेट सीटें आती है। कुल कितनी है? बयालीस सौ बहत्तर सीटें हैं, जिसके, जिसमें गवर्नमेंट सीटें हैं वो हैं तेरह सौ पिचासी और प्राइवेट सीटें हैं वो हैं तेरह सौ सतासी। तो अब आपको मेरिट बेस के हिसाब पर आपके कितने नंबर आए हैं इसके हिसाब पर आपको कॉलेज मिलेगा। ठीक है, तो आपके कुल कितने नंबर आए हैं ये तो मैं नहीं जानता, लेकिन मैं आपको cut off बता सकता हूँ जिसके अंतर्गत आपको कॉलेज कैसे प्राप्त करना है, कौन कौन सा कॉलेज आपको उसमें देना है, इसकी संपूर्ण जानकारी आपको कैसे प्राप्त होगी वो जानकारी मैं आपको बता देता हूँ। तो पिछली 2018 की अगर हम बात करें, 2018 की अगर हम बात करें तो उसकी cut off रही है 320 अंक, 320 अंक रही है उसकी cut off 2012 में, दो हज़ार, सॉरी, 2018 में उसकी cut off रही है 320। अगर किसी भी बंदे के 320 नंबर से अबो है, अगर कोई भी बंदे के 320 नंबर से अबो है तो उसको यूनिवर्सिटी में सिलेक्शन हुआ है। अगर कोई भी बंदे के 2018 में 320 से अबो है तो उसका किस में, यूनिवर्सिटी में सिलेक्शन हुआ है, वो भी बिना पेमेंट लिस्ट के। और पेमेंट लिस्ट की अगर हम बात करें यूनिवर्सिटी में, तो पेमेंट लिस्ट का क्या रहा है, पेमेंट लिस्ट का रहा है 313 अंक। यूनिवर्सिटी की हम बात करें तो 313 अंक जिस किसी बंदे के हैं उसको पेमेंट लिस्ट पर सरकारी यूनिवर्सिटी मिली है। ये तो था 2018 में यूनिवर्सिटी के बाद। अब देखते हैं 2018 में हम सरकारी कॉलेजों की बात। अगर कोई भी बंदे के दो सौ पचानवे नंबर से अबो है, दो सौ पचानवे से अबो और 320 के मध्य जिस बंदे के भी अंक हैं उसको सरकारी कॉलेजें मिली हैं। उसको क्या मिली हैं? सरकारी कॉलेजें मिली हैं जिसके दो सौ पचानवे से अबो और 320 के अंतर्गत दोनों के मध्य जिसके अंक हैं उसको सरकारी कॉलेजें मिली हैं। ठीक है। और इसी में अगर हम पेमेंट लिस्ट की बात करें तो पेमेंट लिस्ट में इसका आया है 260 अंक। 260 इसमें क्या आया है? पेमेंट लिस्ट पे आया है। ठीक है। तो अगर हम प्राइवेट कॉलेज की बात करें तो प्राइवेट कॉलेज में वैसे तो अंक ज़रूरतें नहीं होते। आप अगर एग्ज़ाम देकर आते हो, अगर आप एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर लेते हो, अगर आपने 50 अंक से ज़्यादा अंक प्राप्त किए हैं तो आपको प्राइवेट कॉलेज मिल सकती है। ठीक है। तो प्राइवेट कॉलेजों में क्या रहता है, क्या शेड्यूल रहता है प्राइवेट कॉलेजों में, कि प्राइवेट कॉलेजों में एक तो फीस बहुत ज़्यादा लगती है और अपने अगर आपके आसपास कहीं पे प्राइवेट कॉलेज नहीं है तो आपको रहने सहने का खर्चा भी बहुत उठाना पड़ता है। अब लेते हैं हम 2019 के बाद। 2019 में क्या है, cut off क्या रही है 2019 की। 2018 की तुलना में 2019 की cut off क्या है, बहुत कम रही है। 2018 की ज़्यादा रही है और 2019 की cut off क्या रही है, कम रही है। इसका मेन रीज़न क्या है? इसका मेन रीज़न है एग्रीकल्चर सब्जेक्ट। एग्रीकल्चर सब्जेक्ट में बच्चों के क्या है कि 30 से अबो क्वेश्चन किसी के सही नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि 10 या 15 ऐसे क्वेश्चन इसमें ऐसे सम्मिलित किए गए जो कि बहुत टफ है। ए ओ डबल ए ओ की जो तैयारी कर रहा है उसके लेवल के इसमें क्वेश्चन डाले गए एग्रीकल्चर में। बायो का देखा जाए तो बायो भी थोड़ी टफ है, लेकिन अगर हम Chemistry देखते हैं, अगर हम क्या देखते हैं, Chemistry देखते हैं, तो पीछे की तुलना में Chemistry अब, अब के बार कुछ क्या थी, सरल थी। क्यों थी कि इसमें सोयल Chemistry को जोड़ दिया गया था। सोयल Chemistry को जोड़ दिया गया था तो ताकि 10 क्वेश्चन जो सोयल Chemistry के आए थे उससे बच्चे क्या है अलग बढ़िया क्वेश्चन कर सके। ये था 2019 में क्वेश्चन। तो उसकी cut off क्या रहेगी 2019 में, जो मैं अब बताने जा रहा हूं आपको 2019 की cut off. 2019 की cut off जो आपको यूनिवर्सिटी दिला सकती है, ध्यान से सुनिएगा, 2019 की cut off जो आपको यूनिवर्सिटी दिला सकती है वो है दो सौ पिचहत्तर, मात्र दो सौ पिचहत्तर अंक जो आपको यूनिवर्सिटी दिला सकती है वो है 2019 की cut off, जो कि आपको सीधा एडमिशन दिलाएगी। अगर आईसी में पेमेंट लिस्ट की बात करें तो 260 नंबर में पेमेंट लिस्ट में आपका एडमिशन हो जाएगा यूनिवर्सिटी में। जी हाँ, अगर आपको पेमेंट लिस्ट में यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है तो आपको 260 अंक चाहिए, और अगर आपको बिना पेमेंट लिस्ट में एडमिशन लेना है तो आपको 275 अंक की ज़रूरत है। पेमेंट लिस्ट में क्या होता है कि पेमेंट लिस्ट में नाम मात्र ही फीस लगती है। पहले सेमेस्टर में 1300 रुपये के करीब फीस लगती है, उसकी उसके बाद कोई भी फीस नहीं लगती है। पहले सेमेस्टर में ओनली 1300 रुपये फीस लगती है, उसके बाद पेमेंट लिस्ट में कोई फीस नहीं लगती है। अगर आपके अंक 275 से अबो है तो आप बेझिझक सरकारी यूनिवर्सिटी को ही काउंसलिंग में अपलोड कीजिएगा ताकि आपको सरकारी यूनिवर्सिटी मिल सके। अगर आपको थोड़ा थोड़ा कन्फ्यूज़न है कि 275 के लमसम है या मेरे करीब है तो सरकारी यूनिवर्सिटी के बाद आप पेमेंट लिस्ट पे सरकारी यूनिवर्सिटी को अपलोड कीजिएगा और उसके बाद आपको अपलोड करना है कौन से गवर्नमेंट कॉलेज अपलोड करना है। बिना पेमेंट लिस्ट पे आपको गवर्नमेंट कॉलेज अपलोड करना है। तो गवर्नमेंट कॉलेज में अगर आपके अंक 250 के करीब है, 250 और 270 या 75 के मध्य है, तो आपको बिना बेझिझक कोई भी पेमेंट लिस्ट के बिना आपको सरकारी कॉलेज मिल जाएंगे। और यही शेड्यूल सरकारी कॉलेजों में पेमेंट लिस्ट पर रहता है, उसमें से 10 से 15% सीटें हैं वो पेमेंट लिस्ट पर रखी जाती है, जिसकी फीस यही 1300 या 1500 रुपये के मध्य होती है। वो भी पहले सेमेस्टर में ही रखी जाती है। 2019 का ये रहा है अपना cut off. अब हम देखते हैं कि ये cut off तो हमने देख ली कि cut off क्या रहेगी क्या नहीं रहेगी, वो तो हमने जानकारी प्राप्त कर ली है, ठीक है। तो अब हम देखेंगे कि जो प्राइवेट कॉलेज है उसका शेड्यूल क्या रहता है, प्राइवेट कॉलेज में क्या शेड्यूल रहता है, तो उसकी हम जानकारी कैसे प्राप्त करें। तो अगर आपको प्राइवेट कॉलेज लेने हैं, अपने आसपास के नज़दीक प्राइवेट कॉलेज लेने हैं, अगर आपके अंक क्या हो न्यूनतम हो, तो आपको वह कॉलेज देखना है जिसकी क्या हो फीस, जिसकी फ़ीस क्या हो बिल्कुल क्या हो कम हो। वही कॉलेज देखना है जिसकी फ़ीस बिल्कुल क्या हो कम हो, अपने नज़दीक का ही कॉलेज देखना है। अगर आपका प्राइवेट, अगर आपको यूनिवर्सिटी और पेमेंट लिस्ट पे यूनिवर्सिटी, सरकारी कॉलेज या पेमेंट लिस्ट पे सरकारी कॉलेज में आपका एडमिशन नहीं होता है, तो मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आपके अंक है 200 से कम, अगर आपके अंक 200 से कम हैं तो आप बेझिझक या तो भराइएगा पेमेंट लिस्ट पर सरकारी कॉलेज या फिर अपने पास ऐसे कॉलेज भराइएगा जिससे आपको क्या हो, बेनिफिट हो सके, आपको आने जाने में दुविधा ना हो, ऐसे कॉलेज को ही देखिएगा। क्योंकि अगर आप अलग जाके, अलग दूसरे डिस्ट्रिक्ट में जाके काम कहीं पे एडमिशन लेते हो तो आपको वहाँ पे खर्चा बहुत लगेगा। इसलिए मैं आपको बता देता हूँ कि आपको वही कॉलेज चुनना है जो आपके क्या हो, नज़दीक हो। अगर आपके अंक क्या है 200 से कम है तो मैंने ये बता दिया है कि आप वो कॉलेज चुनिएगा, वो कॉलेज चुनिएगा। तो मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि मैंने आपको कॉलेज के बारे में तो बता दिया, ठीक है, कॉलेज के बारे में बता दिया। तो अब शेड्यूल क्या रहेगा कि आप कौन कौन सी डेट है जिसमें आपको कॉलेज मिलेंगे, वो रहेंगे, क्या रहेंगे, तो मैं आपको डेट भी फिक्स, उनकी पहले भी डेट फिक्स की हुई है तो आपको मैं बता देता हूँ। तो आपका रिजल्ट किस तारीख को आया था? जी हाँ, आपका रिजल्ट आया था, कल ही आया था, 28 मई को आपका रिजल्ट आया था, ऑनलाइन आपका रिजल्ट आया था 28 मई को। अगर आपने अभी तक आपका रिजल्ट भी नहीं देखा है तो W W W dot W W dot Kota dot com, W W W Kota dot com university पे आप अपना रिजल्ट देख सकते हैं। तो आपका रिजल्ट कब आया था? 28 मई को आपका रिजल्ट आया था, क्योंकि इसकी पहले ही डेट क्या थी, फिक्सिंग कर दी जाती है। और इसमें क्या है, उसके आपका रिजल्ट कब आया था? 28 मई को आया था। Last date of depositing online option form fees, क्या आप अपनी काउंसलिंग किस डेट से स्टार्ट हो चुकी है? तो काउंसलिंग किस डेट से स्टार्ट हो चुकी है? जी हाँ दोस्तों, 3 तारीख से आपकी काउंसलिंग फॉर्म क्या हो चुका है, स्टार्ट हो चुका है। 3 तारीख से अपना काउंसलिंग फॉर्म स्टार्ट हो चुका है। पहले तो काउंसलिंग के लिए बहुत दिन थे, 4 या 5 दिन दिए जाते थे काउंसलिंग के लिए, लेकिन अब ऐसा कोई भी सिस्टम नहीं है। काउंसलिंग के लिए स्पेशल एक दिन दिया गया है और 4 तारीख इसकी क्या है, लास्ट मानी गई है। तो लास्ट तारीख क्या है काउंसलिंग की, 4 तारीख लास्ट है और 3 तारीख से काउंसलिंग स्टार्ट हो होगी, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, शेड्यूल हो गया। उसके बाद आती है कि पहली लिस्ट कब आएगी। तो पहली लिस्ट 10 जून को आपकी पहली एडमिशन लिस्ट आ जाएगी, जिसमें के अंतर्गत आप अपना देख सकते हैं कि मेरा इसमें एडमिशन हुआ है या नहीं हुआ है, आपको कौन सा कॉलेज अलॉट होगा। पहली लिस्ट में ये आपको कितनी तारीख को प्राप्त हो जाएगा, 10 तारीख को प्राप्त हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। उसके बाद क्या आते हैं, अगर आप अपवार्ड लगाना चाहते हैं, अगर आप अपवार्ड लगाना चाहते हैं कि आप ये सोचते हैं कि ये मेरे को नहीं लेना, ये कॉलेज मेरे को ले नहीं लेना, ये कॉलेज मेरे को अच्छा नहीं लगता, तो आपकी उसी लिस्ट में आपका क्या लगेगा, अपवार्ड लगेगा। अपवार्ड का डेट क्या होती है, दो दिन होता है अपवार्ड की डेट। तो अपवार्ड के डेट कितने दिन होते हैं, अपवार्ड के दो दिन होते हैं, ठीक है। उसकी फ़ीस क्या होती है, मात्र आठ सौ रुपये फीस होती है अपवार्ड की, ठीक है। अपवार्ड में आठ सौ रुपये शुल्क होता है, दो दिन होता है। अपवार्ड में क्या होता है कि जो आपको कॉलेज पहले मिला है दोबारा वही भी कॉलेज मिल सकता है और अलग भी कॉलेज मिल सकता है, इसमें दोनों कंडीशन रहती है। अगर आपने जिससे ऊपर कॉलेज भरा है, अगर आप उसमें आप एडमिशन लेना चाहते हो, जिससे आपने ऊपर कॉलेज भरा है उसमें आप एडमिशन लेना चाहते हो, तो आप अपवार्ड लगाइएगा जिससे आपको सहायता मिल सकती है। तो ठीक है, उस अगर आपने अपवार्ड लगा दिया, अगर आपका पहली लिस्ट में एडमिशन नहीं हुआ तो उसके बाद आती है दूसरी लिस्ट। दूसरी लिस्ट, जी हाँ दोस्तों, दूसरी लिस्ट निकलेगी 16 जून को। दूसरी लिस्ट कब निकलेगी, 16 जून को निकलेगी, जिसके अंतर्गत भी आपके क्या होंगे, कॉलेज अलॉट होंगे। अगर आपका पहली लिस्ट में नहीं हुआ है, कौन सी लिस्ट में नहीं हुआ है, पहली लिस्ट में नहीं हुआ है, तो आप अपना दूसरी लिस्ट में रिजल्ट देखिएगा। अगर आपने पहली लिस्ट में अपवार्ड लगाया है और तो आप दूसरी लिस्ट में भी अपना रिजल्ट देखिएगा। अगर आपको दूसरी लिस्ट में भी क्या है पसंद नहीं आया कॉलेज, कि ये कॉलेज मेरे को नहीं लेना है, तो आप क्या उसी पे दोबारा अपवार्ड लगा सकते हो, उसी पे क्या लगा सकते हो, दोबारा अपवार्ड लगा सकते हो। और अपवार्ड की वो भी दो दिन रहेंगे। अपवार्ड की लास्ट डेट कितनी होगी, अठारह तारीख है, क्या होगी, अपवार्ड की लास्ट डेट होगी, जिसके अंतर्गत आप अपवार्ड लगा सकते हो, ठीक है। तो उसके बाद क्या है दोस्तों कि उसके बाद आएगा 21 तारीख को थर्ड लिस्ट आएगी। जी हाँ दोस्तों, 21 जून है, 21 जून को कौन सी लिस्ट निकलेगी, थर्ड लिस्ट निकलेगी। कितनी तारीख को, 21 तारीख को थर्ड लिस्ट निकलेगी। 21 तारीख को थर्ड लिस्ट निकलने के बाद आपको कॉलेज अलॉट होंगे कि आपको ये ये कॉलेज मिले हैं, आप इस कॉलेज से संपर्क कर लीजिएगा। ये है 21 तारीख को, ठीक है। तो उसके बाद आता है 24 तारीख। 24 तारीख के अंतर्गत क्या है कि 24 तारीख को आपको ये कॉलेज अगर आपको स्वीकार कर लिया है, अगर आपको ये कॉलेज स्वीकार कर लिया है तो आपको उसकी फ़ीस जमा करवानी पड़ेगी। ऑनलाइन आपकी क्या होगी, फ़ीस जमा होगी। ऑनलाइन क्या होगी, फ़ीस जमा होगी। ऑनलाइन आपको फ़ीस जमा करवानी पड़ेगी उस कॉलेज में। और अगर आपने कॉलेज स्वीकार नहीं किया है तो उसकी भी आगे प्रक्रिया होगी। तो उसके बाद आता है सताईस तारीख। सताईस तारीख को क्या होता है दोस्तों, सताईस तारीख को अगर आपने कॉलेज स्वीकार कर लिया है तो कॉलेज से आप कांटेक्ट कर लीजिएगा, या फिर कॉलेज वाले अपने आप आपसे क्या कर लेंगे, कांटेक्ट कर लेंगे।
जिससे आपको उसके क्या कराने हैं, डॉक्यूमेंट अपने क्या कराने हैं, जमा करवाने हैं कॉलेज में। सताईस तारीख उसकी क्या रहेगी, लास्ट रहेगी, आपको क्या डॉक्यूमेंट जमा कराने हैं। तो कई बार ये क्वेश्चन उठता है कि सर डॉक्यूमेंट में क्या रहता है, तो मैं आपको बता देता हूँ कि डॉक्यूमेंट में क्या क्या रहता है। ठीक है कि सर डॉक्यूमेंट में क्या क्या रहता है, तो मैं आपको बता देता हूँ कि डॉक्यूमेंट आपको चाहिए, उसमें डॉक्यूमेंट में क्या क्या चाहिएगा। डॉक्यूमेंट में ट्वेल्थ और टेंथ की क्या चाहिएगी, मार्क लिस्ट चाहिएगी। ट्वेल्थ और टेंथ की क्या चाहिएगी, मार्क लिस्ट चाहिएगी। ठीक है, और कम से कम कितनी फ़ोटो चाहिएगी, पांच फोटो, पांच फोटो ट्वेल्थ और टेंथ की मार्कशीट चाहिएगी। और उसके बाद एक चाहिएगा सीसी, कास्ट सर्टिफिकेट, चरित्र प्रमाण पत्र जो आपको कॉलेज वाले बना, वो सॉरी स्कूल बन, वाले बना के देंगे, सीसी हो गया। और आपको चाहिएगा जाति प्रमाण पत्र जिसको कहते हैं कास्ट सर्टिफिकेट, चरित्र प्रमाण पत्र, और एक आप और पांच फोटो चाहिएगी। और एक आपने जो ऑनलाइन फ़ीस जमा कराई है, क्या कराई है दोस्तों, ऑनलाइन आपने फ़ीस जमा कराई है, वो उसका शेड्यूल चाहिएगा कि आपने इतनी फ़ीस यहाँ पे ऑनलाइन जमा करवा दी है, उसकी आपको रसीद चाहिएगी जो कि आपको कॉलेज में देनी पड़ेगी। ठीक है, ये आपके क्या रहेंगे, डॉक्यूमेंट रहेंगे। और आप कॉलेज वालों से संपर्क कर लीजिएगा, वो अपने अपने कॉलेज के हिसाब से आपको बता देंगे। अगर आपको फिर भी अपना कॉलेज पसंद नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, ये मैं आपको बता देता हूँ। तो उसके बाद तीस तारीख आती है। तीस तारीख में क्या होता है कि तीस तारीख में स्पोर्ट काउंसलिंग चालू होती है। स्पोर्ट काउंसलिंग चालू होती है। स्पोर्ट काउंसलिंग का फार्मूला क्या होता है, उससे चालू हो जाता है। तो स्पोर्ट्स काउंसलिंग जून तीस जून को स्पोर्ट्स काउंसलिंग चालू होती है। स्पोर्ट्स काउंसलिंग में क्या होता है कि जो आपने कॉलेज अलॉट किए थे, जो पहले ही आपने काउंसलिंग करने के लिए कॉलेज अलॉट किए थे, वही कॉलेज में आपको स्पोर्ट काउंसलिंग मिलेगी। कि प्रत्येक कॉलेज में पाँच से दस सीटें क्या होती है, स्पोर्ट्स कोटे की होती हैं। और उसमें क्या होता है कि अपने ज़्यादातर अपने नज़दीकी नज़दीकियों को लिया जाता है स्पोर्ट्स कोटे के अंतर्गत। स्पोर्ट्स कोटे के अंतर्गत क्या होता है कि पहले सेमेस्टर में आपकी फ़ीस क्या रहती है, थोड़ी सी ज़्यादा रहती है, पाँच दस हज़ार रुपये आपकी अन्य बच्चों की तुलना में क्या रहती है, ज़्यादा रहती है। तो यह कब चालू होता है, स्पोर्ट्स काउंसलिंग तीस जून को चालू होती है। कब चालू होती है, तीस जून को क्या होती है, स्पोर्ट्स काउंसलिंग चालू होती है। तो, तो इसकी लास्ट डेट क्या है स्पोर्ट्स की, तो जी हाँ दोस्तों, इसकी दो जुलाई, तीस जून से दो जुलाई इसकी क्या है, लास्ट डेट है। स्पोर्ट्स काउंसलिंग के लास्ट डेट कितनी है, दो जुलाई इसकी क्या है, लास्ट डेट है।
दो जुलाई उसकी क्या है, लास्ट डेट, आपने फार्म भरा दिया तो उसके बाद क्या आएगा, अपने आप में एक प्रावधान सूची का विस्थापन होगा, कॉलेज के ही द्वारा होगा। ये प्रावधान सूची का विस्थापन कौन करेगा, ये कॉलेज के द्वारा होगा। ये कब ये कब होगा, ये पाँच जुलाई को होगा, ठीक है। और फिर क्या है, आपको अगर आपने वो कॉलेज चुन लिया है तो 6 जुलाई को आपको क्या करानी है, उसके अंतर्गत फीस जमा करानी है। 6 जुलाई के अंतर्गत आपको ऑनलाइन फीस क्या होगी, ऑनलाइन ही जमा होगी। और उसके बाद क्या होगा, कॉलेज है वो रिपोर्टिंग करेगा, कॉलेज आपको क्या देगा, आपके डॉक्यूमेंट है उसको वेरीफाई करने के लिए आपके डॉक्यूमेंट मांगेगा, तो वो स्पोर्ट्स कोटे के अंतर्गत, ठीक है। उसके बाद स्पोर्टिंग की जो दूसरी लिस्ट है वो भी निकलेगी। कब निकलेगी, वो निकलेगी 11 जुलाई को। अगर आपका पहली लिस्ट में नहीं हुआ है तो स्पोर्ट्स कोटे की दूसरी लिस्ट है वो कब निकलेगी, 11 जुलाई 2019 को निकलेगी, ठीक है। उसके बाद आता है बारह बारह तारीख को आपको क्या करना है, ऑनलाइन फीस जमा करानी है। बारह तारीख को आपको क्या करना है, स्पोर्ट्स कोटे के अंतर्गत आपको क्या करानी है, ऑनलाइन फीस जमा करानी है। ऑनलाइन फीस जमा कराने का वही शेड्यूल रहेगा, ई मित्र से ही करवानी पड़ेगी। बारह जुलाई के बाद अगर आपका सेकंड लिस्ट में हुआ है तो आपको क्या मिलेगा, स्पोर्टिंग, बाद में क्या रिपोर्टिंग, आपको डॉक्यूमेंट है वो क्या कराने पड़ेंगे, वेरीफाई कराने पड़ेंगे, कॉलेज वाले ही वेरीफाई करेंगे, ठीक है। उसके बाद एक 20 जुलाई 2019 एक और रहती है। इसके अंतर्गत क्या होता है, अगर आपकी आप कॉलेज वालों को जानते हो, कॉलेज वाले आपको जानते हैं, तो इसके अंतर्गत दोबारा स्पॉट काउंसलिंग होती है, जिसको थर्ड स्पॉट काउंसलिंग बोला जाता है। थर्ड स्पॉट काउंसलिंग के अंतर्गत बच्चों दोस्तों क्या होता है कि थर्ड स्पॉट काउंसलिंग के अंतर्गत अगर आपके संबंध अच्छे हैं, अगर आप उनको जानते हो, आपके अंक भी ठीक हैं, अगर आप उसी कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो तो थर्ड ऑन the counselling जिसके अंतर्गत होगी, जो होगी 20 तारीख को या 20 जुलाई को होगी, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया। अगर आपका फिर भी एडमिशन नहीं हुआ है तो मैं आपको एक बात और बता देता हूँ, अगर आपका फिर भी एडमिशन नहीं हुआ है इनके अंतर्गत तो आपको क्या करना चाहिए दोस्तों, अगर आपके ट्वेल्थ में अगर आपके ट्वेल्थ में 85 परसेंटेज से ऊपर अंक हैं, अगर आपने JET का एग्ज़ाम नहीं दिया है, अगर आपने ट्वेल्थ में 85 परसेंट से अबोव है, JET का एग्ज़ाम नहीं दे पाए किसी भी कारण से, अगर आप उसको जे बीएससी करना चाहते हो एग्रीकल्चर से या राजस्थान यूनिवर्सिटी से करना चाहते हो, तो प्रत्येक यूनिवर्सिटी के अंतर्गत क्या होता है, प्रत्येक यूनिवर्सिटी के अंतर्गत कुछ 10 या 12 सीटें ऐसी रखी जाती है। 10 से 12 सीटें ऐसी रखी जाती है जिसके अंतर्गत स्पोर्ट्स कोटा होता है ट्वेल्थ बेस के ऊपर, जिसमें अंक वो एडमिशन दिया जाता है। तो आप यूनिवर्सिटी से कांटेक्ट करके इसी का ऑनलाइन फार्म निकलेगा, उसकी अभी तक कोई भी हमारे पास डेट नहीं आई है। जैसे ही हमारे पास कोई डेट आएगी, इन्फॉर्मेशन आएगी, सबसे पहले हम अपनी वीडियो बनाकर चैनल पर डाल देंगे, जहाँ से आप प्राप्त कर सकते हो या आप यूनिवर्सिटी से प्राप्त कर सकते हो, नेट से यूनिवर्सिटी से कांटेक्ट नंबर लेके या उन यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पर जाकर आप देख सकते हो। ठीक है, अगर आपका फिर भी एडमिशन नहीं होता है तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि कोई भी प्राइवेट यूनिवर्सिटी के चक्कर में मत रहिएगा। कोई भी प्राइवेट यूनिवर्सिटी अगर आपको बीएससी करवाना चाहती है, आपके पास बहुत फ़ोन आएंगे, तो आप इसको मत जाना वहाँ पर, क्योंकि आप जैसे ही बीएससी करके तो वहाँ से निकल जाओगे, तो लेकिन उस बीएससी की मान्यता क्या होती है, बहुत ही नया होती है। आप ट्वेल्थ बेस के ही माने जाओगे अगर आप कोई गवर्नमेंट जॉब में जाना चाहते हो तो। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। तो अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को क्या करना, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना। अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करना, पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, जिससे जो भी हम आगे की वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि आपके सभी दोस्त इस वीडियो का लाभ ले सकें और उनको प्राप्त हो सके कि हमको एग्रीकल्चर में एडमिशन किस प्रकार लिया जाता है और उसकी डेट फिक्सिंग क्या-क्या है। धन्यवाद।